आपसे ये दो लोग जो आए थे संगठन महामंत्री दिनेश दुबे और
नहीं, जो आए थे वो संगठन महामंत्री नहीं आए थे दिनेश दुबे और जयशंकर प्रसाद, हवलदार दिनेश दुबे आए थे और सिपाही जयशंकर प्रसाद आए थे।
अच्छा चलिए ठीक है।
देखिए, कोई पुलिस अधीक्षक किसी सिपाही संवर्ग के कर्मी को बर्खास्त कर दे, वो सिपाही भी एक चिट्ठी निकाल दे, तो इससे बड़ा भद्दा मजाक क्या हो सकता है कि वो सिपाही भी बर्खास्त कर देगा पुलिस अधीक्षक को? वो कौन होता है?
Bihar की राजधानी पटना में बिहार पुलिस अपनी ही फजीहत करा रही है सर।
क्या फजीयत की बात है? जब जो निष्कासित कर गया उनका व्यक्तिगत आचरण जो हम चैनल में नहीं बोल सकते हैं, दिनेश दुबे का जिस तरह से घटिया उसका आचरण है व्यक्तिगत, मैं स्पष्ट नहीं बोल सकता क्योंकि मैं भी एक पुलिसकर्मी हूँ और चैनल का भी गरिमा है।
जी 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 जी
अब वैसे आदमी को संगठन में और समाज में जीने का हक नहीं हो तो मर जाना चाहिए उस आदमी को। ढाई साल पहले से कह रहे हैं कि दबंगई करके लिखा दिया गया, अढ़ाई साल चुप रहे, जब पद मुक्त हो गए तब क्या आरोप लगाएंगे?
जी।
उनका आरोप का कोई दम नहीं है, कोई आधार नहीं है और उनका आरोप का जवाब देने का कोई आवश्यकता भी नहीं है।
नमस्कार, Bharat Live देखना शुरू कर चुके हैं आप। आपको बता दें कि Bharat Live पहले से भी जो भी खबरें दिखाती है उसके वास्तविक स्थिति तक पहुंचने की काम करती है। उसके बाद खबर दिखाने के बाद यूं ही Bharat Live की टीम नहीं बैठ जाती है। जिन पे भी आरोप लगता है उसके तथ्य के नीचे तक जाते हैं, पूरे जो है ज़मीनी स्तर तक उतर करके हम तथ्यों को संग्रह करने का काम करते हैं। उसके बाद अगर दूसरे पक्ष की बात है तो किसी के आ, मतलब एक ही पक्ष के आधार पर हम कोई बातें नहीं बताते हैं, कोई चीज़ें नहीं बताते हैं, बल्कि दोनों पक्ष दूसरे पक्ष को भी हम अपनी बातें रखने का मौका देते हैं। Bharat Live ने एक बड़ी खबर चलाई थी, बिहार police मेंस एसोसिएशन के नाम से एक खबर चली थी, जिसमें यह बताया गया था कि बिहार police मेंस एसोसिएशन के जो प्रदेश अध्यक्ष हैं उन पे बहुत सारे गंभीर आरोप लगे थे और आरोप भी जो लगा था वो किसी और ने नहीं बल्कि बिहार police मेंस एसोसिएशन के जो चार मुख्य संवैधानिक पद हैं उसमें से संगठन महामंत्री और प्रदेश कोषाध्यक्ष ने अपने प्रदेश अध्यक्ष के ऊपर बहुत सारे आरोप लगाए थे। अब Bharat Live के दर्शक आपको पता ही होगा और आपको याद होगा कि आरोप कौन कौन से लगे थे। हम आरोप की बार बिंदु बार तरीके से हम सारी चीज़ों पर चर्चा करेंगे, सब पे एक एक करके सारी बातों पे आएंगे। लेकिन अभी जो हमारे साथ मौजूद हैं जिन पे आरोप लगा था, यानी कि अभी हमारे साथ मौजूद है स्टूडियो में बिहार police मेंस एसोसिएशन के प्रदेश अध्यक्ष नरेंद्र कुमार धीरज जी मौजूद हैं। हम चाहेंगे कि ये भी अपनी बातें रखें। तो सर, सबसे पहला जो सवाल है आप पर, हम सबसे पहले शुरुआत करना चाहेंगे कि वो कह रहे थे कि आप जो है जबरन जो है उनसे सारी बातों पे साइन करवाते हैं, अपने गुर्गे भर्ती कर रखे हैं, ऐसा क्यों करवा रहे हैं सर?
देखिए, मात्र एक जगह पटना शाखा के चुनाव में वो मुख्य पर्यवेक्षक थे, जिनकी नियुक्ति महामंत्री सुरवीन पासवान और मेरे संयुक्त हस्ताक्षर से हुआ था।
जी।
ढाई साल पहले उन्होंने प्रमाण पत्र निर्गत किया।
प्रमाण पत्र निर्गत करने के बाद तत्कालीन मंत्री जो अभी बर्खास्त हो गया पुलिस उपद्रव में, और वर्तमान अध्यक्ष और आरओ से अभी प्रमाणित होकर पूरा डेलीगेट का सूची आया है।
जी। जी।
आप कल्पना कीजिए जो ढाई वर्ष पहले अगर कोई ज़बरदस्ती करता तो उसका क्रिमिनल मामला बनता, आप जाके थाना में सूचना देते, वरीय पदाधिकारी को देते या किसी चैनल को देते।
जी।
ढाई साल के बाद तब आप आपके चैनल में आके चिल्ला रहे हैं, जब उनके गलत कारनामों के चलते केंद्रीय कार्यकारिणी के बैठक में बहुमत के आधार पर दोनों तत्कालीन संगठन महामंत्री जो अभी संगठन महामंत्री नहीं है, आपके पास आया था उस समय वो संगठन महामंत्री नहीं था, हवलदार दिनेश दुबे और सिपाही जयशंकर प्रसाद दोनों को पदमुक्त करते हुए संघ से प्राथमिक सदस्यता से भी वंचित कर दिया गया है।
जी। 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 जी।
अब रहा बात उनका आरोप स्वतः खंडित होता है कि जो ढाई साल पहले रिजल्ट दिया, अब कोई कहे कि ज़बरदस्ती हुआ जिसका उन्होंने कोई कंप्लेन नहीं किया, इसका कोई मतलब नहीं है, कोई औचित्य नहीं।
आप उनको बर्खास्त करने की बात कर रहे हैं, जो एक जो संघ का जो प्रोटोकॉल होता है उसके अनुसार आप उनको बर्खास्त करने की बात कर रहे हैं, लेकिन वो तो कह रहे थे कि वो अपने अध्यक्ष यानी कि प्रदेश अध्यक्ष यानी कि आपको ही बर्खास्त कर दिया।
देखिए, कोई पुलिस अधीक्षक किसी सिपाही संवर के कर्मी को बर्खास्त कर दे, वो सिपाही भी एक चिट्ठी निकाल दे, तो इससे बड़ा भद्दा मजाक क्या हो सकता है कि वो सिपाही भी बर्खास्त कर देगा पुलिस अधीक्षक को? वो कौन होता है? मैं संगठन का सुप्रीमो हूँ। संघीय संविधान में उन्नीस सौ सड़सठ में संविधान बना, उस समय ही व्यवस्था है कि संघ पर सीधा नियंत्रण प्रदेश अध्यक्ष के होगा।
जी।
जिस समय संविधान बना उस समय उस पद का भी चर्चा नहीं है, संगठन महामंत्री का प्रस्ताव के माध्यम से उसका पद आया, उसका तो कोई हैसियत नहीं, तो भद्दा मजाक है, इस पर कोई टिप्पणी करने लायक नहीं है।
लेकिन वो जो आप जो बड़ी बात कह रहे थे अभी कि वो क्यों नहीं किसी के पास गए, अभी तो वो मुझे जैसे कि बता रहे थे चैनल में आकर के स्टूडियो में बता रहे थे कि वो डीजीपी साहब को पत्र लिख चुके हैं, मुख्यमंत्री सचिवालय में पत्र लिख चुके हैं, तो क्यों, कुछ तो वजह रही होगी ना।
2011 से उस संगठन महामंत्री हैं, तो ये पत्र पहला पत्र लिखे हैं, तब लिखे हैं जब वो बर्खास्त हो गए।
जी। जी।
उनका मामला है कि मैं तत्कालीन महामंत्री के हैसियत से आज से पाँच साल पहले एक बिल्डिंग निर्माण, हमारा ऊपरा तला का बिल्डिंग निर्माण था कार्यालय में, उनको मैंने जवाबदेही दिया था, एक कमेटी मैंने बनाया था।
जी। जी।
कमेटी के माध्यम से पैसा सारा रहेगा तत्कालीन संगठन महामंत्री के पास, कमेटी के माध्यम से खर्च होगा।
जी।
उन्होंने गाइडलाइन के विपरीत स्वयं अकेले खर्च कर दिया, कमेटी के विश्वास में लिए बिना।
जी।
जब बिल उन्होंने बिल प्रस्तुत किया तो कहा कि ठीक है, बिल का विवरणी आपका मैं सभा में प्रस्तुत कर देता हूँ, लेकिन आप बिल पूरा कमेटी से अप्रूव करा के दीजिए, जिसके लिए मैंने उनसे स्पष्टीकरण पूछा था।
जी। जी।
वो फरवरी माह में ही उनसे स्पष्टीकरण मैंने पूछ दिया था, स्पष्टीकरण की मांग की है, जिसका उन्होंने जवाब नहीं दिया।
जी। जी।
अब क्या कर रहे हैं वो? तो मेंस एसोसिएशन का पैट जिसको आप कह रहे हैं कि पत्राचार किए हैं, उसमें दिखा रहे हैं केंद्रीय कार्यालय पुलिस केंद्र पटना अवस्थित भी है, सच्चाई भी है।
जी। जी।
और देखिए बोरिंग रोड में समानांतर कार्यालय चला रहे हैं। भाई समानांतर कार्यालय अगर अस्सी हज़ार पुलिसकर्मियों को इस अनुशासित बल में मनमानी करने का छूट दे दिया जाए तो हर घर पर कार्यालय होगा, हर इकाई में जिला में कार्यालय होगा।
जी। जी।
अब वो सब बेवजह की बात है। अब रही बात जो उदंड छात्र हो जिसके अपने गलत आचरण के चलते स्कूल से नाम उसका काट दिया जाए पंजी से, उसको निष्कासित कर दिया जाए, वह छात्र उस स्कूल के बारे में, उस स्कूल के प्रधान के बारे में अच्छा बोलेंगे, ऐसा अपेक्षा भी नहीं किया जा सकता।
जी। हाँ, आपने भवन निर्माण की बात कही तो हम सीधे तौर पर आपसे भवन निर्माण पे ही चलते हैं। Bihar police मेंस एसोसिएशन का जो भवन है उसे आपने किराए पे दे रखा है क्या?
बिल्कुल, आज से नहीं, जब से भवन था पहले स्वयं महासंघ के माध्यम से जो महामंत्री होते थे वो बुक करते थे, कमर्शियल हॉल था।
जी।
जब एक तला ऊपर बना तो दो तले को केंद्रीय कार्यकारिणी के बैठक में, चूँकि व्यक्तिगत मेरा कुछ है नहीं, केंद्रीय कार्यकारिणी के बैठक में रतन डेकोरेशन को साठ हजार रुपये महीना पर दिया गया है, इस बात सत्य है।
जी। जी। और साठ हजार रुपया महीना Bihar police मेंस एसोसिएशन के अकाउंट में जमा होता है सर?
देखिए अकाउंट में जमा नहीं होता है, वहाँ पर रसीद है, वहाँ पर रसीद है।
क्यों नहीं होता है सर?
केंद्रीय कार्यालय में जो भी पैसा आता है वो रसीद के माध्यम से पैसा रिसीव किया जाता है।
जी। अकाउंट फिर किस लिए है सर?
अकाउंट में है कि चंदा जो Bihar से आना था, और चाहे जो भी पैसा आना था, ये भी पैसा जाना था, तो अकाउंट में पैसा जो बचता है वो पैसा जमा होता है।
जी। जी।
तो जो बिल्डिंग निर्माण में देखिए दिनेश दुबे का ही साइन है, सारा दिनेश चंदा का ही पैसा और संग इसी से पैसा आया बिल्डिंग से, तो निर्माण चूँकि पैंतीस लाख कुछ समथिंग खर्च हुआ था, तो सारा चीज़ उनका रिसीविंग है।
जी। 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 जी।
तो मेरे के यहाँ जो भी आमदनी आएगा उसको जो पैसा देगा एक रुपया, उसको एक रुपया का रसीद मिलेगा।
लेकिन कोषाध्यक्ष आपके आरोप लगा रहे थे सर, कोषाध्यक्ष को ही नहीं खबर है सर जो पैसा कहाँ जाता है।
देखिए कोषाध्यक्ष को भी खबर है, कोषाध्यक्ष चेक पर साइन किया है, कोषाध्यक्ष पर जब से
कहते तो हैं जबरन साइन कराया जाता है।
तो अढ़ाई साल पहले जबरन साइन कराया, अढ़ाई साल के बाद आपका मुंह खुल रहा है, अढ़ाई साल तक आपको हम कैद करके रखे तो इसका कोई जवाब नहीं दे सकते हैं। रही बात कि मेरे के यहाँ पंजी में सारा संधारित है, जो कहते हैं जिसे लाखों लाख के घोटाला हो गया, मैं कह रहा हूँ कि स्थिति है कि कर्मचारी का वेतन देने के लिए पैसा नहीं है।
जी। जी। जी।
जब सी एफ एम में सिस्टम लगा लगभग डेढ़ दो वर्ष से एसोसिएशन का चंदा ही नहीं आ रहा है पूरा Bihar से, और 2011 से ही लोकल शाखा का चंदा कोई नहीं आ रहा था।
जी। जी। जी।
जैसे तैसे जो भी आ रहा है उससे खर्च, अभी डेकोरेशन वाला भी पाँच छः महीने से जब से लॉकडाउन लागू हुआ कोरोना काल में, फुल चंदा नहीं दे रहा है, भुगतान नहीं कर पा रहा है, और जब आवश्यकता है खर्च का तो सेविंग कैसे कीजिएगा?
जी। जी। जी।
रहे यही रिसिप्ट तो वही प्रमाण है तो वही लिए हैं।
तो ये एक एक सीधा सा सवाल है, जैसे अकाउंट बनता है तो कोषाध्यक्ष को तो अकाउंट की ज़िम्मेदारी दी जाती है।
नहीं, तीन आदमी इसमें हैं, जनरल सेक्रेटरी हैं सुरबीन पासवान, और उस समय महामंत्री, संगठन महामंत्री या कोषाध्यक्ष संयुक्त खाता था, तो खाता से भी करीब बाईस या चौबीस लाख रुपया इस संगठन महामंत्री निकाले हैं, जिसमें मैं वही पूछूँ कि पहले महामंत्री था, मेरे नाम से भी खाता था, मैं भी साइन किया है, तत्कालीन कोषाध्यक्ष जयशंकर भी साइन किया है, दिनेश दुबे भी साइन किया, पैसा निकासी हुआ है, बाकी नगद पैसा करीब सात आठ लाख रुपया तो रसीद से लिए हैं।
जी। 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 और हमें सीधे बात बताइए, जैसे Bihar police मेंस एसोसिएशन का जहाँ तक हमको की खबर है कि दो अकाउंट है,
नहीं नहीं, दो अकाउंट था पहले, एक भवन का अकाउंट एक किराया के लिए अकाउंट,
तो एक में सात हज़ार है, एक में तीन हज़ार है।
ये तो उन्हीं के पास होगा ना, चूँकि आज के डेट में मैं खाता में नहीं हूँ, खाता में मेरा नाम नहीं है, मैं प्रदेश अध्यक्ष
आप आप सर प्रदेश अध्यक्ष हैं तो आप उस मतलब पूरे पैसे की ज़िम्मेदारी तो कहीं नहीं पता सर।
नहीं, महामंत्री का और संग महामंत्री का है।
कोषाध्यक्ष का भी होता है ना सर?
कोषाध्यक्ष उनसे जूनियर है, कनीय है, मेन जनरल सेक्रेटरी महामंत्री का होता है। रहा बात उन्होंने एक डेलीगेट के बारे में कहा, तो देखिए पूरे Bihar में तीन वर्ष के बाद शाखा इकाई का चुनाव होता है, बहत्तर गो शाखा Bihar में कार्यरत है, उसका केंद्रीय कार्यकारिणी के बैठक करके तिथि निर्धारण होता है, जिस शाखा का कार्यकाल तीन साल पूर्ण हो जाता है, उसका पत्र महामंत्री द्वारा निर्गत किया जाता है।
जी। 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 जी।
महामंत्री चुनाव पदाधिकारी, मुख्य चुनाव पदाधिकारी पर्यवेक्षक की नियुक्ति करते हैं।
जी।
संबंधित इकाई के नियंत्रित पदाधिकारी समादेष्टा वरीय पुलिस अधीक्षक पुलिस अधीक्षक को कॉपी जाता है, उस शाखा के अध्यक्ष मंत्री को जाता है।
जी। सर सीधे तौर पे हम पूछते हैं आपसे, ये दो लोग जो आए थे, संगठन महामंत्री दिनेश दुबे और
नहीं, जो आए थे वो संगठन महामंत्री नहीं है, आए थे दिनेश दुबे और जयशंकर प्रसाद, हवलदार दिनेश दुबे आए थे और सिपाही जयशंकर प्रसाद आए थे, क्योंकि वो पद मुक्त हो चुके थे उसके बाद आए थे।
अच्छा चलिए ठीक है, लेकिन 2017 के बाद 2020 में चुनाव होने हैं, तो इससे पहले जो वो लोग थे तो क्या उन लोगों का हमें सीधे बताइए उनका क्या कार्यक्रम होता है?
जी।
अगर संगठन महामंत्री की बात करें और प्रदेश कोषाध्यक्ष की बात करें तो उनकी क्या भूमिका है?
कोषाध्यक्ष जो होते हैं उनका सहायक के रूप में, महामंत्री के सहायक के रूप में काम करते हैं।
जी।
तो चूँकि नौ महीना उसको पीटीसी ट्रेनिंग कर रहे थे तो वो कटिहार में थे, वहाँ पर नहीं थे।
जी।
रहा संगठन महामंत्री के, संगठन महामंत्री के संगठन के कार्य में रिटर्न में कोई काम नहीं है। 2011 से मेरे ही टीम में है, आज तक उन्होंने एक भी पत्राचार नहीं किया।
जी। यानी कि यानी कि सिर्फ दो लोगों का मुख्य कार्य है, प्रदेश अध्यक्ष और महामंत्री का, यानी कि दो लोग ऐसे ही बना दिए गए, दो पद।
जी नहीं नहीं, पद तो सोलह है ना, तो काम बहुत सारा है, पर्यवेक्षक बन के जाना है, संगठन में काम है, ऐसे ही नहीं बन गए हैं।
जी। जी।
सहायक के रूप में कोषाध्यक्ष हैं, संधारित करेंगे, लेकिन मेन वाउचर पर साइन उनका भी होता है, सहायक के रूप में महामंत्री का साइन होता है।
जी।
रहा बात डेलीगेट का, तो डेलीगेट के धांधली की जहाँ तक बात है तो डेली
ये तो सीधे आरोप लगा रहा है कि सबसे ज्यादा आपने अपने स्वजातीय कैंडिडेट्स को भर्ती कर रखा है, डेलीगेट्स अपने अनुसार बना रखा है।
जी जी मामला है कि महामंत्री चुनाव पदाधिकारी पर्यवेक्षक नियुक्त किए, वहाँ पर सीसी कैमरा, दंडाधिकारी, पुलिस पदाधिकारी की निगरानी में सभी पक्षों की उपस्थिति में मतदान, गुप्त मतदान हुआ, बैलेट पेपर से मतगणना हुआ, इसके बाद परिणाम निर्गत हुआ, जिसका संधारण महामंत्री द्वारा कार्यालय पंजी में किया गया।
जी।
चुनाव नियमावली में स्पष्ट है कि मुख्य चुनाव अधिकारी पर्यवेक्षक का एकमत निर्णय सम्मान होगा, कहीं भी कंट्राडिक्शन नहीं आया, विरोधाभास नहीं आया।
जी।
दूसरा बात, जिस इकाई में चुनाव हुआ, मैं आपको दिखा रहा था, निर्वाचित अध्यक्ष, मंत्री एवं आरओ से प्रमाणित होकर सूची आया है।
जी।
और रहा जाति का नॉलेज तो मेरे पास नहीं है, मेरे पास सिपाही हवलदार का है जो सदस्य आया है।
जी।
अब इसका जाति निकालने के लिए विभाग में कहाँ इसका आंकड़ा रहता है, मेरे ज्ञान नहीं है हमको कि जाति कैसे वो जानते हैं कि किसका कौन जाति, हम नहीं जानते हैं इसके बारे में।
जी।
जो आया है वो संधारित है पंजी में, अब उसका महामंत्री सारा चीज़ करते हैं।
जी। सर सीधा एक और सवाल सर, जैसे कि आप जो बात करते जाति की बात नहीं करते, एक तरफ मुझे बताइए Bihar पुलिस जब मुंबई जाती है उनका इतना वाहवाही होता है सुशांत सिंह राजपूत के मामले, और पटना में ही, Bihar की राजधानी पटना में Bihar पुलिस अपनी ही फजीहत करा रही है सर।
क्या फजीयत के बात है, जब जो निष्कासित कर गया उनका व्यक्तिगत आचरण जो हम चैनल में नहीं बोल सकते हैं, दिनेश दुबे का जिस तरह से घटिया उसका आचरण है व्यक्तिगत, मैं स्पष्ट नहीं बोल सकता चूँकि मैं भी एक पुलिसकर्मी हूँ और चैनल का भी गरिमा है।
जी जी। जी। जी।
अब वैसे आदमी को संगठन में और समाज में जीने का हक नहीं हो तो मर जाना चाहिए उस आदमी को।
तो यही बात वो भी कह रहे थे, कह रहे थे कि जब आप वो आए हैं चैनल उसके बाद उनको जान की दम मतलब डर है, जान का डर है, आप कह भी रहे हैं उनको मर जाना चाहिए।
देखिए वो तो जान का डर तो उनको अढ़ाई साल पहले से कह रहे हैं कि दबंगई करके लिखा दिया गया, अढ़ाई साल चुप रहे, जब पद मुक्त हो गए तो अब क्या आरोप लगाएंगे, उनका आरोप का कोई दम नहीं है, कोई आधार नहीं है, और उनका आरोप का जवाब देने का कोई आवश्यकता भी नहीं है।
जी। कोई आवश्यकता नहीं मान रहे आप सर, आरोप का जो है जवाब देने का कोई आवश्यकता आप नहीं मान रहे।
जी। अब अब उनको जब निष्कासित कर दिया गया तो मैंने पहले ही बोला, जिस छात्र को आप स्कूल से उसके उदंडता, उसके दुर्व्यवहार,
लेकिन कहीं ना कहीं सर इस पूरे प्रकरण में Bihar police मेंस एसोसिएशन की जो छवि थी वो तो धूमिल हुई है ना सर।
देखिए लोकतांत्रिक तरीका में मतभेद होना स्वाभाविक बात है, लेकिन बहुमत के आधार पर सोलह सदस्यीय टीम है मेरा, अब Bihar में बहत्तर ब्रांच है, अगर एक भी ब्रांच उनके साथ होता, सोलह सदस्य में अगर मैं गलत होता तो चौदह आदमी मेरे साथ विरोध हो जाते, मात्र दो ही लोग हैं जिनका नाम काट दिया गया है, टर्मिनेट हो चुके हैं, इसलिए उसका कोई तुक नहीं।
जी। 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 तो हमारे दर्शक, तो ये तो सर आपने अपनी भी बात रख दी, और इससे पहले जो आपके ही एसोसिएशन के जो लोग आए थे दो लोग, उन्होंने भी अपनी बात रखी थी।
एसोसिएशन से निष्कासित लोग आए थे, एसोसिएशन के लोग नहीं आए थे, एसोसिएशन से पदमुक्त निष्कासित लोग आए थे।
निष्कासित लोग, जी।
वो साधारण सदा हमारे सिपाही हवलदार हैं, मेरे एसोसिएशन के सदस्य नहीं हैं।
जी। जी। तो जो दो लोग आए हुए थे, तो हमारी जनता जो है, हमारे दर्शक, वो तो खुद समझदार है, वो निष्क अब जो है इस निष्कर्ष पे पहुंच सकती है कि कौन सही था कौन गलत था। खैर, खबरों का सिलसिला लगातार जारी रहता है Bharat Live पर। बिना मिलावट की खबरों के लिए आप लगातार देखते रहिए Bharat Live. तब तक के लिए दीजिए इजाजत, नमस्कार।
धन्यवाद।
बढ़ाएं अपना कदम सक्सेस की ओर शिखर करियर इंस्टीट्यूट के साथ। शिखर करियर इंस्टीट्यूट पूर्वी भारत में एकमात्र कोचिंग संस्थान जो एक्सक्लूसिवली है मेडिकल एंट्रेंस एग्जाम के लिए।